लास्ट वीडियो में हमने Northern plains स्टार्ट किए थे और उसमें हमने देखा कि जो Northern plains हैं उनकी क्या लोकेशन है, कहाँ पे वो पाए जाते हैं, किस तरीके से जो Northern plains हैं वो बने हैं, कौन-कौन सी मेन रिवर्स हैं जो कि Northern plains को बना रही हैं, ये सारी चीज़ें हम देख चुके हैं। अब इस वीडियो में हम नॉर्दर्न प्लेन के डिवीजन की बात करेंगे। जिस तरीके से हमने हिमालयाज़ को तीन पैरेलल रेंजेस में बांटा है, साथ ही साथ हमने वेस्ट टू ईस्ट उनको अलग-अलग पार्ट्स में बांटा है उनके रीजन्स के हिसाब से, राइट। पंजाब हिमालयाज़, नेपाल हिमालयाज़, इस तरीके से हमने उनको उनके रीजन्स के हिसाब से बांटा हुआ है। इसी तरीके से हमने Northern plains को भी बांटा हुआ है, right. So the northern plain is broadly divided into three sections. तो जो Northern plains हैं उनको मोटे-मोटे तौर पे तीन सेक्शंस में डिवाइड किया है। The western past, uh, part of the northern plain is referred to as the Punjab plains. जो वेस्टर्न पार्ट है नॉर्दर्न प्लेन का उसको क्या कहते हैं? Punjab plains, formed by the Indus and its tributaries. और ये वाला जो पार्ट है जो हम पंजाब वाला कह रहे हैं, पंजाब प्लेन्स, ये वाला, अ, जो नॉर्दर्न प्लेन है वो किस नदी की वजह से बन रहा है? मेन रिवर इंदस और उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं इन सब की वजह से जो पंजाब प्लेन्स हैं वो बन रहे हैं। The larger part of this plain lies in Pakistan. और इस वाले प्लेन का जो लार्जर पार्ट है, ज़्यादा बड़ा हिस्सा है, वो कहाँ पे है? वो पाकिस्तान में है। तो एक बार मैप में भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे है इंदस रिवर, राइट। और तो ये वाला जो वेस्टर्न इला-, इलाका है इसको क्या कह रहे हैं? पंजाब प्लेन्स। तो देखो जब इंडिया और पाकिस्तान का डिवीजन हुआ था तो उससे पहले ये पूरा जो है एक पंजाब प्रोविंस था, राइट। तो पाकिस्तान में भी एक पंजाब है, इंडिया में भी एक पंजाब है, राइट। तो इसलिए ये वाला जो पूरा इलाका है इसको पंजाब वाला इलाका कहते हैं। और इंदस रिवर और इसकी जितने भी ये ट्रिब्यूटरीज है, झेलम, रावी, सतलुज, इन सबको मिला के यहाँ पे ये वाले प्लेन्स बन रहे हैं। और इनका मैक्सिमम पार्ट आप देख सकते हो ये पाकिस्तान वाले इलाके में है, राइट। सो इंदस की tributaries Jhelum, Chenab, Ravi, Beas and the Sutlej, ये सारी जो ट्रिब्यूटरीज हैं ये हिमालय से, अ, जो है वो स्टार्ट हो रही हैं, शुरू हो रही हैं। This section of the plain is dominated by doabs. और ये वाला जो, अ, सेक्शन है, पंजाब प्लेन्स वाला जो सेक्शन है Northern plains का, यहाँ पे ज़्यादातर दो आब्स पाए जाते हैं। दो आब क्या होते हैं? Doab is made up of two words. तो दोआब जो है वो दो वर्ड से मिलके बना है, दो एंड आब। तो दो का मतलब होता है टू और आब का मतलब होता है वाटर। तो दो आब मतलब ऐसी जगह जहाँ पे दो नदियाँ आके मिल रही हैं। तो इस वाले इलाके में आपको ज़्यादातर दो आब्स मिलेंगे, right. Similarly Punjab is also made up of two words, Panj means five and Aab means water. तो जो पंजाब है ये भी दो वर्ड से मिलके बना है, पंज प्लस आब। तो पंज का मतलब हो गया पाँच और आब का मतलब वाटर, मतलब कि यहाँ आपको पांच नदियाँ जो है वो देखने मिलेंगी।
The Ganga plain extends between Ghaggar and Teesta rivers. तो अब सेकेंड जो हमारा डिवीजन है वो है गंगा प्लेन्स का। पहला हमने पंजाब प्लेन्स बात की, दूसरा है गंगा प्लेन। तो गंगा प्लेन जो है वो घग्गर एंड तीस्ता रिवर के बीच में है। तो घग्गर रिवर और यहाँ पे तीस्ता रिवर, तो मेन इन दो नदियों के बीच में हमें Northern plains दिख रही हैं। बट ये जो पूरा गंगा सिस्टम है, गंगा रिवर सिस्टम, गंगा उसके ट्रिब्यूटरीज, इन सबसे मिलके ये वाला जो सेकंड वाला जो नॉर्दर्न प्लेन है गंगा प्लेन्स, वो बन रहा है। फर्स्ट पंजाब प्लेन्स जो कि इंदस रिवर की वजह से बन रहा है, दूसरा है ये वाला गंगा प्लेन जो कि गंगा और उसके ट्रिब्यूटरीज की वजह से बन रहा है। और इसमें अगर हम देखें तो नॉर्थ में कौन कौन सी स्टेट्स को ये वाला प्लेन कवर कर रहा है, तो इसमें Haryana, Delhi, UP, Bihar, partly Jharkhand and West Bengal, तो इन स्टेट्स तक ये वाले जो प्लेन्स हैं वो एक्सटेंड करते हैं। In the east particularly in Assam lies the Brahmaputra plain. और ईस्ट में अगर हम बात करें जो कि हमारी तीसरी मेन नदी है ब्रह्मपुत्र, तो ब्रह्मपुत्र प्लेन जो है वो लाई करते हैं और उसका मैक्सिमम पार्ट जो है असम में देखने मिलता है। The northern plains are generally described as flat land with no variations in its relief. अब जैसे कि इसमें नाम है नॉर्दर्न प्लेन, तो हमें सुनने से ऐसा लगता है कि जैसे जो ये वाले एरियाज़ हैं वो बिल्कुल एकदम स्ट्रेट ऐसे प्लेन है, बट ऐसा नहीं है। इसके जो रिलीफ है इसमें भी वेरिएशंस हमें इस तरीके से कुछ वेरिएशंस देखने मिलेंगे। It is not true, मतलब कि ये ट्रू नहीं है कि ये वाली जो प्लेन्स है वो एकदम स्ट्रेट है, इस तरीके से कोई वेरिएशन नहीं है, इनमें भी कुछ वेरिएशंस हैं। These vast plains also have diverse relief features. तो इन वाले प्लेन्स में भी अलग अलग रिलीफ फीचर्स हैं, इसमें भी अलग हमें जो physical features हैं वो देखने मिलेंगे। According to the variations in relief features the northern plain can be divided into four regions. तो उनके रिलीफ फीचर के बेसिस पे हम Northern plains को चार रीजन्स में डिवाइड कर सकते हैं। अभी हमने इनको सिर्फ वैसे रीजनली डिवाइड किया था नदियों के बेसिस पे कि यहाँ पे जो वेस्ट है उस वहाँ पे इंदस रिवर है, फिर मिडल में गंगा रिवर है और इसमें ब्रह्मपुत्र रिवर है। तो यहाँ पे इनके बेसिस पे हमने पंजाब प्लेन्स, गंगा प्लेन्स और ब्रह्मपुत्र में इनको डिवाइड किया था। बट अगर इनके रिलीफ फीचर के बेसिस पे हम इन्हें डिवाइड करें तो चार रीजन्स में इनको बांटा जा सकता है। The rivers after descending from the mountains deposit pebbles in a narrow belt of about eight to sixteen kilometre in width lying parallel to the slopes of the Shivaliks. तो जब नदी इस तरीके से पहाड़ों से नीचे उतरती है तो वो क्या करती है, वो अपने साथ जितने भी बड़े बड़े पत्थरों को लाई होती है वो यहाँ पे इसे डिपॉजिट करने लगती है। तो हमारी जो लास्ट रेंज है माउंटेन्स की, हिमालयाज़ की, वो है शिवालिक्स, राइट। तो हमें देखने मिलेगा कि यहाँ पे शिवालिक्स के जो पैरेलल हैं, यहाँ पे शिवालिक्स के नीचे बहुत सारे इस तरीके से हमें जो पेबल्स हैं वो इकट्ठे दिखाई देंगे। और ये जो नदियाँ हैं वो लगभग इन पेबल्स को कितने एरिया में डिपॉजिट करती हैं? आठ से लेकर लगभग सोलह किलोमीटर के बीच में हमें ये वाले जो पेबल्स हैं वो डिपॉजिट होते हुए दिखाई देते हैं। तो इनको हम क्या कहते हैं, ये वाला रीजन जहाँ पे आपको इस तरीके से पेबल्स जो है एक नैरो बेल्ट में दिखाई देंगे, उसको हम कहते हैं भाबर, राइट। तो नदियाँ जैसे ही पहाड़ों से उतर रही हैं, यहाँ पे एक पूरी बेल्ट बन रही है किस चीज़ की, पेबल्स की, पत्थरों की। जो भी नदी अपने साथ पत्थर लाई थी वो उसने यहाँ पे डिपॉजिट कर दिए। तो इस वाले उसको क्या कह रहे हैं हम, इस वाले रिलीफ फीचर को हम कह रहे हैं Bhabar. All the streams disappear in the Bhabar belt. अब जितनी भी नदियाँ होती हैं वो क्या होती हैं, वो भाबर बेल्ट में छुप जाती हैं एक तरीके से, क्योंकि जो बड़े बड़े पत्थर हैं उनके बीच में नदी दिखाई नहीं देती, उनके बीच में से पानी इस तरीके से बहता है कि हमें प्रॉपर पूरी नदी नहीं दिखाई देती, तो पत्थरों की वजह से वो पानी छुप जाता है। South of this belt the streams and rivers re emerge and create a wet, swampy and marshy region known as Terai. अब जैसे ही ये बेल्ट ख़त्म होती है, जो भाबर बेल्ट है वो ख़त्म होती है, तो इसके एंड तक क्या होता है, स्ट्रीम्स वापस से दिखाई देने लगती हैं। और यहाँ पे अब कैसा जो है हमें रीजन देखने मिल रहा है, यहाँ पे एक वेट इलाका होगा, स्वैम्पी एंड मार्शी रीजन होगा, मतलब एकदम कीचड़ दलदल वैसा रीजन होगा। और यहाँ पे हमें बहुत सारे फॉरेस्ट वगैरह भी दिखाई देंगे, राइट। तो इस वाले इलाकों को जो भाबर के बाद स्टार्ट होता है, जो कि कीचड़ वाला है, दलदल वाला है, राइट, थोड़ा सा गीला इलाका है, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं Terai. This was a thickly forested region full of wild life. ये वाला जो रीजन है ये एकदम जंगलों वाला था, यहाँ पे पूरे चारों तरफ जंगल देखने मिल रहे थे और बहुत सारे जानवर थे। The forest have been clear to create agricultural land and to settle migrants from Pakistan after partition. But क्या हुआ, जब हमारा पार्टीशन हुआ तो उस टाइम पे पाकिस्तान से जो माइग्रेंट्स आए थे उनको बसाने के लिए यहाँ के जंगलों को काट दिया गया। साथ ही साथ एग्रीकल्चरल लैंड को बढ़ाने के लिए, खेती करने के लिए यहाँ के जो जंगल हैं उनको काट दिया। Locate Dudhwa national park in this region. So Dudhwa national park अगर हम मैप में देखें तो यहाँ पे नेपाल है और नेपाल के जस्ट नीचे लगभग इस वाले इलाके में जो दुधवा है वो पड़ता है। तो यहाँ पे हमें दुधवा नेशनल पार्क जो है वो दिखेगा। The largest part of the northern plain is formed of older alluvium. तो Northern plains का जो ज़्यादातर हिस्सा है वो किस चीज़ से बना हुआ है, वो ओल्डर एलुवियम से बना हुआ है। एलुवियम हमें पता ही है, वो सारे मिट्टी, कंकड़, रेत, वो सब जो नदी अपने साथ बहा के लाती है वो हो गया एलुवियम। अब पुराना जो एलुवियम है उससे Northern plains, ज़्यादातर जो Northern plains का हिस्सा है वो पुराने एलुवियम से बना हुआ है। It lies above the flood plains of the river and presents a terrace like feature. So ये वाला जो ओल्डर एलुवियम वाला रीजन है वो फ्लड प्लेन्स के ऊपर हमें टेरेस लाइक फीचर बनाता हुआ दिखता है। तो ये है नदी। अब नदी का एक फ्लड प्लेन है, राइट। इसका मतलब रेगुलरली क्या होता है, जब नदी में बाढ़ आती है तो नॉर्मली ये वाला जो साइड का इलाका है वहाँ पे, वहाँ तक पानी जाएगा, राइट। बट इसके बाद वाला जो इलाका है यहाँ पे, यहाँ पे पानी इतने जल्दी से नहीं पहुँचता, राइट। तो अगर हम इसको इस तरीके से देखें तो यहाँ पे ऐसे और ऐसे, कुछ इस तरीके से आप समझ सकते हो, राइट। तो यहाँ पे रिवर, जब बाढ़ आती है तो नॉर्मली पानी जो है वो इस वाले तक पहुँच जाता है, बट यहाँ तक नहीं पहुँच पाता। ये जो ऊपर वाला इलाका आपको दिख रहा है ये है ओल्ड एलुवियम का, और इसको हम क्या कहते हैं, भांगर, राइट। भांगर कहते हैं क्योंकि ये वाला जो इलाका है ये पुराना हो चुका है और ये रेगुलरली बाढ़ की वजह से रिन्यू नहीं होता। अब जब इस इलाके में रेगुलरली बाढ़ आती रहेगी तो वो एलुवियम को डिपॉजिट करती रहेगी, बट इस वाले तक क्योंकि बाढ़ का पानी पहुंच ही नहीं रहा तो क्या होगा, यहाँ का जो आ, मिट्टी है, सॉइल है, वो रिन्यू नहीं हो पाएगी, राइट। इसीलिए ये वाला जो एरिया है इसको ओल्डर एलुवियम कहा जा रहा है और इसका नाम है Bhangar. The soil in this region contains calcareous deposits locally known as kankar. और इस वाले इलाके में जो भांगड़ है यहाँ पे जो सॉइल है वो कंकड़ वाली सॉइल होती है, एकदम सॉफ्ट सॉइल नहीं होती, यहाँ पे कंकड़ होते हैं और इसीलिए यहाँ पे खेती वगैरह इतनी आसानी से भांगर में नहीं हो पाती। The newer younger deposits of the flood plains are called khadar. अब वो वाले इलाके जो कि न्यू होते रहते हैं बाढ़ की वजह से, राइट, ये नदी, राइट, ये वाली है नदी, ये ग्रीन वाला इलाका, राइट, जहाँ पे नॉर्मली जो नदी है वो उसको रिन्यू करती रहती है यहाँ की मिट्टी को, जब बाढ़ आती है तो पानी यहाँ तक आता है। तो इस वाले को हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं खादर, राइट, इसको कहते हैं खादर। तो ये है भांगड़, ये है खादर और ये तो नदी ही है, right. They are renewed almost every year and are so and so are fertile, thus ideal for intensive agriculture. तो जो खादर वाला इलाका है क्योंकि वो लगभग हर साल बाढ़ की वजह से रिन्यू होता है, वहाँ की सॉइल जो है वो रिन्यू होती है, इसलिए ये वाला जो एरिया है वो बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल होता है और यहाँ पे इसलिए जो एग्रीकल्चर है वो भी काफ़ी अच्छे से की जा सकती है। सो इस तरीके से हमने हमारे जो Northern Plain है उनके डिविजन्स को देखा, हमने नदियों के बेसिस पे डिवीजन देखा कि किस तरीके से जो नदियाँ हैं वो अलग अलग Northern plains बना रही हैं। फिर हमने उनके रिलीफ के बेसिस पे उनको चार पार्ट्स में डिवाइड किया, भाबर, तराई और भांगड़ एंड खादर, राइट। तो ये चार जो डिविजन्स हैं ये इनके रिलीफ फीचर्स के बेसिस पे हैं।